तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। नेशनलिज्म हम लोग डिस्कस कर रहे थे। तो नेशनलिज्म होता है आपका फीलिंग ऑफ कॉमननेस। जब हम एक ग्रुप ऑफ पीपल ऐसा फील करते हैं कि हम सब एक जैसे ही हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो उसी को हम राष्ट्रवाद की संज्ञा देते हैं। अब ये नेशनलिज्म जो है ये किसी भी आधार पर हो सकता है, राष्ट्रवाद किसी भी आधार पर हो सकता है। अगर आप कॉमन लैंग्वेज बोलते हैं तो कॉमन लैंग्वेज के आधार पर, अगर आप कॉमन कास्ट से अगर बिलोंग करते हैं तो कास्ट के आधार पर, कॉमन रिलीजन के आधार पर, बहुत सारे आधार पर नेशनलिज्म का फीलिंग होता है। जैसे पंजाबी स्पीकिंग पीपल अपने आप को एक नेशन मानते हैं, तो इंडिया जो है, इंडिया में बहुत सारे नेशन एग्जिस्ट करते हैं। कोई भी आप कंट्री देखिएगा तो एक कंट्री में एक से ज्यादा नेशंस होते हैं, तो उसी को हम लोग कहते हैं नेशन स्टेट, राइट। तो एक कंट्री में बहुत सारे नेशंस होते हैं। अब नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट हम लोग समझने का कोशिश करते हैं। सबसे पहले अगर नेशनलिज्म की बात करें तो नेशनलिज्म के दो थ्योरीज होते हैं। एक को हम कहते हैं primordial theory, primordial theory. Primordial theory जो है ये आपका एडवर्ड सील्स के द्वारा दिया गया था, एडवर्ड सील्स के द्वारा दिया गया था। और वहीं दूसरी तरफ हम देखें तो नेशनलिज्म का हमारे पास मॉडर्न थ्योरी होता है। नेशनलिज्म का मॉडर्न थ्योरी अगर हम देखें तो दो देते हैं नेशनलिज्म का मॉडर्न थ्योरी, आधुनिक थ्योरी नेशनलिज्म का। सबसे पहले चिंतक का नाम है अर्नेस्ट केलनर। अर्नेस्ट केलनर बहुत ही फेमस थिंकर है, और अर्नेस्ट केलनर और साथ ही साथ Benedict AndersonNation, इन दोनों ने एक ही ईयर में अपने बुक्स को पब्लिश किया था। अर्नेस्ट गेलनर का बुक था नेशंस एंड नेशनलिज्म, ये आपका 1983 में पब्लिश हुआ था। और इसी सेम ईयर में Benedict AndersonNation का इमेजिन्ड कम्युनिटी जो है 1983 में ही बुक पब्लिश हुआ था। अब प्राइमोर्डियल जो थ्योरी है आपका नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद से रिलेटेड, ये कहता है कि राष्ट्रवाद की जो भावना होती है लोगों के अंदर, ये इनहेरेंट होती है। मतलब जन्म के साथ लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना होती है। लोग अपने जाति के लोगों के प्रति, अपने धर्म के लोगों के प्रति अंदर से जो है बहुत ज्यादा एफिनिटी फील करते हैं, उनके तरफ अट्रैक्टेड फील करते हैं, उनके तरफ उनका आकर्षण होता है। और ये इंटरनल होता है, ये इनहेरेंट होता है, ये अंदर से आता है, इसको कोई डेवलप नहीं कर सकता, राइट। ये जन्म के साथ होता है। तो ये प्राइमोर्डियल थ्योरी का मानना है। दूसरा मॉडर्निज्म का मानना है कि ये जो नेशनलिज्म का फीलिंग है, ये जो राष्ट्रवाद की भावना है, एक दूसरे के तरफ जो हम आकर्षण फील करते हैं, ये जन्म के साथ नहीं होता।
ऐसा नहीं कि जन्म के साथ एक इनहेरेंट फीलिंग होती है हमारे अंदर, नहीं, इसको डेवलप किया जाता है। इसको बहुत सारे फैक्टर्स मिलकर डेवलप करते हैं, इसको कल्टीवेट करते हैं और लोगों के अंदर में इस फीलिंग को जगाते हैं। और ये फैक्टर्स कैसे हैं? तो ये मॉडर्न फैक्टर्स हैं। कौन कौन से फैक्टर्स हैं? तो अर्नेस्ट तो अर्नेस्ट गिलनर ने कहा कि भाई जब इंडस्ट्रियलाइजेशन आया, इनलाइटेनमेंट आया, तो उससे नेशनलिज्म आया। उसके बाद आप देखिएगा तो अर्बनाइजेशन आया, तो इससे आपका नेशनलिज्म आता है। क्यों अर्बनाइजेशन इंडस्ट्रियलाइजेशन से नेशनलिज्म आया? क्योंकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ी, लोगों को अपने इतिहास के बारे में, अपने बारे में जानकारी होने लगी। सभी लोगों को पता लगने लगा, अच्छा हमारा इतिहास एक है, हमारी जाति एक है, सब लोगों को फील होने लगा और इस तरह से आपका नेशनलिज्म का डेवलपमेंट होता है, इस तरह से आकर्षण का डेवलपमेंट होता है। I hope आपको क्लियर हो गया। वही अगर हम दूसरी तरफ Benedict AndersonNation की बात माने तो Benedict Anderson अपने किताब इमेजिन्ड कम्युनिटी में कहते हैं कि जो नेशनलिज्म है ना, ये आपका इमेजिन्ड कम्युनिटी है। इमेजिन्ड कम्युनिटी मतलब कि हम नेशन को इमेजिन करते हैं, नेशन लिमिटेड होता है, सबसे पहला मतलब, सबसे पहला इनका आपका कैरेक्टरिस्टिक है। दूसरा है कि नेशन सोवरेन होता है, सोवरेन होता है। और तीसरा है कि नेशन इमेजिन्ड होता है। नेशन इमेजिन्ड इसलिए होता है क्योंकि आप जिसके प्रति आकर्षण का भावना रख रहे हैं कि नहीं हम सब एक ही हैं, आपने उनसे कभी मिला भी नहीं है, आपने उनका नाम भी नहीं सुना है, लेकिन आपके मन में एक नेशन का छवि बना हुआ है। कि आप सभी इंडियंस का नाम जानते हैं? कि आप सभी इंडियंस से फेस टू फेस मिले हैं कभी? क्या WhatsApp पे बात हुई है? नहीं बात हुई है, लेकिन इंडिया एक नेशन है, ये आपके दिमाग में फीलिंग है। तो ये तो इमेजिन आप कर रहे हैं ना कि इंडिया एक नेशन है, राइट। अगर आप कोई कास्ट या कोई लैंग्वेज के बेसिस पर अपना नेशनलिज्म को ट्रैस करते हैं, अगर उससे आकर्षित होते हैं, तो क्या अगर आप जो भाषा बोलते हैं उस भाषा के बोलने वाले सभी लोगों को आप जानते हैं? सबका आपको नाम पता है? आपको सबका नाम नहीं पता। आपने फिर से इमेजिन करके रखा है, सोच कर रखा है कि नेशन जो है इतने दूर तक हमारा फैला हुआ है, अच्छा ये पंजाब है, अच्छा ये हरियाणा है, ये झारखंड की बाउंड्री है। तो नेशन जो है इमेजिन्ड होता है, नेशन लिमिटेड होता है। हर एक नेशन का लिमिटेशन होता है। अगर आप अपने लोगों की बाउंड्री को अगर देखेंगे तो वो कहीं ना कहीं तो लिमिटेड होगा। पंजाब की बाउंड्री लिमिटेड है, झारखंड की बाउंड्री लिमिटेड है, उड़ीसा की बाउंड्री लिमिटेड है, असम की बाउंड्री लिमिटेड है। तो जो आपका नेशन होता है ये लिमिटेड ही होता है, ये इनफाइनाइट नहीं हो सकता। साथ ही साथ नेशन सोवरेन होता है। नेशन सोवरेन इसलिए होता है क्योंकि जो नया मॉडर्न टेक्नोलॉजी आया उससे हम अपने नेशन के बारे में सब कुछ रैशनली सोच सकते हैं, हम किसी के दबाव में आकर काम नहीं करते। हर एक नेशन जो है अपने बारे में अपना इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी क्रिएट करता है। तो इसीलिए नेशन सोवरेन होता है, नेशन जो है इमेजिन्ड होता है और नेशन लिमिटेड होता है। ये किसने बोला? ये Benedict एंडरसन ने बोला। अब Benedict एंडरसन से कहा गया कि नेशनलिज्म आखिर लोगों में कैसे डेवलप हुआ। हम मानते हैं कि नेशनलिज्म मॉडर्न जो युग है इसी में डेवलप हुआ, लेकिन कैसे डेवलप हुआ? तो उसके लिए ये हमें तर्क, हाँ हाँ बोलिए, आपका आवाज नहीं आ रहा है सोनाली कुछ। तो इनसे पूछा जाता है कि आखिर नेशनलिज्म डेवलप कैसे हुआ, तो नेशनलिज्म डेवलप हुआ प्रिंट कैपिटलिज्म से। जब प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत होती है तो एक ही अखबार सभी लोग पढ़ते हैं, और प्रिंटिंग प्रेस में भी जब वर्नाकुलर लैंग्वेजेस की हम बात करें, वर्नाकुलर लैंग्वेज जानते हैं ना, जो लोकल लैंग्वेज होता है, जैसे मराठी एक वर्नाकुलर लैंग्वेज है, मतलब जो छोटे छोटे भाषा होते हैं उनको वर्नाकुलर लैंग्वेज बोला जाता है। तो प्रिंट कैपिटलिज्म आने से जो आपका वर्नाकुलर लैंग्वेजेस है वो काफी फेमस होना शुरू हो गए, वर्नाकुलर लैंग्वेजेस। अब प्रिंट कैपिटलिज्म आने से न्यूज़पेपर बंटने लगा सभी के घर में। अगर मैं हिंदी जानता हूँ तो हिंदी जितने लोग जानते हैं वो एक ही न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, उनको एक ही न्यूज़ मिल रहा है हमेशा से, एक ही आदमी के बारे में सब न्यूज़पेपर में न्यूज़ में लिखा हुआ है। तो वो एक आपका फीलिंग डेवलप कर रहे हैं कि नहीं मेरे जैसा और भी लोग पढ़ रहे हैं, यही न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, उनका यही इतिहास रहा होगा। आप समझ रहे हैं? तो प्रिंट कैपिटलिज्म के कारण से नेशनलिज्म का डेवलपमेंट हुआ है according to Benedict Anderson. Benedict Anderson के अगर अनुसार देखें तो नेशन क्या होता है? नेशन एक कल्पना होती है, सोवरेन होता है, लिमिटेड होता है, राइट। नेशन कैसे डेवलप हुआ? प्रिंट कैपिटलिज्म के कारण डेवलप हुआ। जब सेम न्यूज़पेपर सबके यहाँ धीरे धीरे सर्कुलेट होने लगा तो लोगों ने एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ लोगों ने कनेक्शन बनाना शुरू किया। अच्छा, हम यही न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, सामने वाला भी यही न्यूज़पेपर पढ़ता है, तीसरा भी वही न्यूज़पेपर पढ़ता है, चौथा भी वही न्यूज़पेपर पढ़ता है, तो हम एक ही जैसे तो हैं, हमारी भाषा एक है, हम एक ही न्यूज़ पढ़ते हैं, राइट। तो इसी को हम लोग प्रिंट कैपिटलिज्म कहते हैं। Please repeat imagine imagined community. देखिए इसका ये मतलब होता है कि आप जो है ना अपने नेशन के जितने भी मेंबर हैं आप उनसे फेस टू फेस कभी नहीं मिले, ना कि आप उनका नाम जानते हैं। अगर मान लीजिए if you are from Punjab, you must have the affinity towards Punjab and you can have two or more nationalism within you, right? हाँ ईशान पूछिए।
सर इसका एक एग्जांपल ये भी तो हो सकता है। नमस्ते सर।
हम्म, हाँ हाँ नमस्ते, बोलिए।
इसका एग्जांपल ये भी तो हो सकता है जैसे कि हम लंदन गए और मैं पंजाब से हूँ और कोई तमिलनाडु से, हम मिलेंगे, हम ये भूल जाएंगे कि हम तमिलनाडु से हैं या पंजाब से, हम देखेंगे हम दोनों इंडियन हैं।
हम्म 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 हम्म।
सर ये भी तो एक इमेजिन कम्युनिटी है।
नहीं तो देखिए नेशनल, हाँ बिल्कुल ये भी है इमेजिन कम्युनिटी। नेशनलिज्म कई लेवल्स पर हो सकता है। आपका नेशनल आइडेंटिटी एक नहीं होता है, आपका नेशनल आइडेंटिटी कई सारे होते हैं जो कि at the same time construct होते हैं। अगर आप पंजाबी स्पीकिंग ग्रुप से हैं तो आप पंजाबियों के आप अगर देखिएगा तो उनके टुवर्ड्स भी आपका अट्रैक्शन होगा, एफिनिटी होगा, राइट, एफिनिटी होगा। तो एक तो वो नेशन है आपका, इंडिया के टुवर्ड्स भी आपका एफिनिटी है। तो एक व्यक्ति के अंदर में दो तीन नेशनलिज्म की भावनाएँ होती हैं। अगर आप हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं तो जो हिंदू होगा उसके टुवर्ड्स भी आप अट्रैक्टेड फील करेंगे। तो एक व्यक्ति के अंदर ऐसा ही हो कि एक ही नेशनलिज्म आए, ये पॉसिबल नहीं हो सकता। एक व्यक्ति के अलग अलग रोल्स होते हैं। एक व्यक्ति जो है पिता भी होता है, किसी का बेटा भी होता है, किसी का टीचर भी होता है, कि आ, किसी का पति भी होता है। बहुत सारे रोल्स एक व्यक्ति को निभाने पड़ते हैं। जैसे एक व्यक्ति के कई सारे रोल्स हैं उन, उस, अपने जीवन में, उसी प्रकार से उसके अंदर जो है अलग अलग आइडेंटिटी भी क्रिएट की गई है। उसकी जाति की अपनी आइडेंटिटी होती है, धर्म की अपनी आइडेंटिटी होती है, उसके अपने ज्योग्राफिकल एरिया की अपनी आइडेंटिटी होती है। तो इस आइडेंटिटी के बेसिस पर उसके अंदर कई सारे नेशनलिज्म हो सकते हैं। हाँ, नेशन जो है ये हिस्ट्री, ज्योग्राफी, कल्चर के थ्रू भी कंस्ट्रक्ट होता है, कॉमन जाति के थ्रू भी कंस्ट्रक्ट होता है, कॉमन रिलीजन के थ्रू भी कंस्ट्रक्ट होता है, कॉमन रेस के थ्रू भी कंस्ट्रक्ट होता है। नेशनलिज्म एक एक फीलिंग है, एक फीलिंग है जिसमें हम लोग फील करते हैं कि हम लोग एक ही हैं, हम लोग अलग नहीं है। अब ये जाति के आधार पर आप फील कर सकते हैं, धर्म के आधार पर फील कर सकते हैं, रेस के आधार पर, लैंग्वेज के आधार पर, कॉमन हिस्ट्री के आधार पर, नेशनलिज्म के कई सारे आधार हो सकते हैं। राइट, आई होप आपको क्लियर हो गया। और मैं कह रहा हूं कि नेशन एक इमेजिन्ड कम्युनिटी होता है, इसका ये मतलब है कि हम अपने मन में कल्पना करते हैं कि मेरा नेशन इतने दूर में फैला हुआ है। हम अपने नेशन के हर एक व्यक्ति से नहीं मिलते, ना कि उनका नाम जानते हैं, ना कि उनसे परिचय होता है, लेकिन हमारे दिमाग में एक कल्पना बन जाती है, ओके मेरा इतना दूर में नेशन फैला हुआ है। तो इसीलिए नेशन एक इमेजिन्ड कम्युनिटी है। लिमिटेड इसलिए है क्योंकि कोई भी नेशन होगा तो उसका एक लिमिटेशन तो होगा, एक ज्योग्राफिकल एरिया होगा। अगर पंजाबी नेशन की बात करें, अगर झारखंडी नेशन की बात करें, तो उसकी एक अपनी बाउंड्री है, तो जिससे हमें फील होता है हमारा नेशन इतने में ही एंड हो जाता है। अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया की भी एक बाउंड्री है, राइट। हाँ बोलिए शांत।
सर जैसे कि कर्नाटका है, वो एक नेशन है, उनका अपना कल्चर है, पर उनके पास सोवरेनिटी नहीं है ना, उन्होंने वो तो इंडिया को दे रखी है अपनी सोवरेनिटी।
हम्म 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 हम्म। नहीं नहीं नहीं, यहाँ सोवरेनिटी का ये मतलब नहीं कि आप अपने आप को खुद से रूल कर रहे हैं। यहाँ सोवरेनिटी का मतलब है कि आप अपने आइडेंटिटी को खुद से कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं कि कोई और आपके आइडेंटिटी को कंस्ट्रक्ट कर रहा है। ये मतलब है इसका, राइट। अगर आप अपने आइडेंटिटी को, हाँ हाँ बोलिए।
लेकिन सर हम हम एक तरह से देखा जाए नॉर्थ इंडियंस, अगर मैं बहुत ब्लंटली बोलूँ तो हम उनकी आइडेंटिटी को कस्टमाइज तो करते हैं हिंदी डाल के।
हम्म हम्म। नहीं नहीं, मतलब वो मानते कहाँ हैं।
वो मानते भी तो नहीं। तो मतलब आप अपनी आइडेंटिटी को कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, राइट। तो और भी आपके ऊपर भी कई सारे आइडेंटिटी को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, लेकिन आप उसको मानना नहीं चाहते, राइट। आप अपनी आइडेंटिटी को खुद कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं। अब आप ऐसे बोलेंगे तो बोलेंगे इंडिया कहाँ सोवरेन है, इंडिया पर तो यूएन प्रेशर बनाता है, अमेरिका प्रेशर बनाता है। प्रेशर बनाने से क्या हुआ, हम उस प्रेशर को ले रहे हैं नहीं ले रहे हैं, उससे हमारी सोवरेनिटी डिसाइड होगी ना। प्रेशर बनाने वाले बनाते रहेंगे, लेकिन हम उस प्रेशर को लें ना लें वो तो हम पे डिपेंड करता है। तो ये चीज़ है। अब ये नेशनलिज्म फैला कैसे, तो Benedict Anderson का मानना है कि नेशनलिज्म प्रिंट कैपिटलिज्म के कारण फैला। ये प्रिंट कैपिटलिज्म भी उनका एक बुक का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो प्रिंट कैपिटलिज्म में क्या कहते हैं कि जैसे जैसे वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में, लोकल लैंग्वेजेस में आपके न्यूज़पेपर्स छपने लगे, तो अगर पंजाबी में न्यूज़पेपर छप रहा है तो हर एक पंजाबी पंजाबी न्यूज़पेपर को पढ़ रहा है, वो एक ही न्यूज़ पढ़ रहा है, तो उसके मन में एक फीलिंग आ गई अपने कम्युनिटी के बारे में, अच्छा ये न्यूज़पेपर पहला भी पढ़ता है, दूसरा इंसान, तीसरा, सभी तो यही न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, हम सब अलग नहीं है, हम सब एक ही हैं। That is print capitalism concept. I hope आपको क्लियर हो गया वर्नाकुलर लैंग्वेज का। अब अगला क्वेश्चन आता है, और ये क्वेश्चन में दोनों में आपको डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। अर्नेस्ट गेलनर के और भी बहुत सारे डिफरेंस हैं, मैं अभी इस पॉइंट पे अर्नेस्ट गेलनर और एंडरसन के बीच में डिस्टिंक्शन बिल्ड करने की कोशिश करूंगा। अब क्वेश्चन ये है कि नेशनलिज्म की शुरुआत कहाँ हुई, नेशनलिज्म जो है उसका ओरिजिन कहाँ है? क्या उसका ओरिजिन आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन में है, या उसका ओरिजिन अमेरिकन रेवोल्यूशन में है, या उसका ओरिजिन कहीं तीसरे सेंटर में है, कहीं लैटिन अमेरिका में तो नहीं है? तो अगर अर्नेस्ट गेलनर से पूछा जाए तो अर्नेस्ट गेलनर बोलेंगे कि नेशनलिज्म जो है ये एक यूरोपियन कॉन्सेप्ट है, नेशनलिज्म जो है यूरोप से ये भावना आई है, ये भावना आपका ग्लोरियस रेवोल्यूशन के टाइम में, फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम में डेवलप हुई। लेकिन अगर आप Benedict Anderson से पूछेंगे, वो बोलेंगे कि नेशनलिज्म की जो, जो आपकी भावना है, जो विचार है, ये लैटिन अमेरिका मतलब साउथ अमेरिका में ये विचार आपको देखने को मिलता है, और उसी साउथ अमेरिका का कॉन्सेप्ट को ये क्रेओल नेशनलिज्म कहते हैं, राइट। देखिए इसके बारे में समझिए, क्रियोल नेशनलिज्म, क्रियोल नेशनलिज्म क्या होता है इसके बारे में थोड़ा हम देखते हैं। क्रियोल नेशनलिज्म में Benedict Anderson ये बताने की कोशिश करते हैं, लैटिन अमेरिका को अगर आप देखिएगा तो लैटिन अमेरिका पहले कॉलोनी हुआ करती थी स्पेन और पोर्टुगल की। मेनली यही दो कंट्री थे जो कि अर्जेंटीना, ब्राजील, बोलीविया, जितने भी पराग्वे, उरुग्वे, जितने भी आपको कंट्री देखने को मिलेंगे लैटिन अमेरिका में, सबको गुलाम बनाया गया था ब्रिटेन और स्पेन के द्वारा। मेनली यही दो कंट्रीज थे, राइट। अब यहाँ क्या होता था, मान लीजिए ब्राजील का एग्जाम्पल लेते हैं जो है क्रियोल नेशनलिज्म को समझाने के लिए। ब्राजील है, अब ब्राजील में मान लीजिए कि किसी यूरोपियन कंट्री का शासन है, राइट।
तो ब्राजील में यूरोपियन कंट्री अपने यहाँ पे गवर्नर जनरल को भेजता था, है ना, गवर्नर जनरल को भेजता था लैटिन अमेरिकन कंट्री में। जैसे इंडिया में वाइसरॉय आया करते थे, ब्रिटेन के गवर्नर जनरल आया करते थे, पहले जो है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल हुआ करते थे। तो उस तरह से ब्राजील में भी जाते थे, अर्जेंटीना में भी जाते थे, स्पेन के, पोर्टुगल के गवर्नर्स जाते थे, वहाँ के वाइसरॉयज जाया करते थे, राइट। तो जब वहाँ पे जाते थे तो वो वहीं के कल्चर के साथ घुल मिल जाते थे, क्योंकि वहीं के कल्चर के साथ घुल मिल जाते थे, वहीं के भाषा वो सीख लिया करते थे, तो वो ना ज्यादा कनेक्टेड फील करने लगते थे ब्राजीलियंस के साथ या फिर अर्जेंटीनियंस जो वहां रहते थे उनके साथ, राइट। लेकिन फिर भी उनका जो एलिजियंस था, उनका जो स्वामी भक्ति थी अपने कंट्री के प्रति ही थी। लेकिन उनका कंट्री उनसे कैसे व्यवहार करता था, जो गवर्नर जनरल्स के बच्चे हुआ करते थे या खुद गवर्नर जनरल हुआ करते थे, जब ये अपने देश में आते थे, हाँ, जैसे वो जब अपने देश में आया करते थे तो उनके साथ आपका सौतेला व्यवहार होता था, उनको सेकंड क्लास सिटीजन के जैसा देखा जाता था। कहा जाता था कि अरे ये तो गवर्नर जनरल है, ये तो लैटिन अमेरिका में रहा है, इसके बच्चे तो लैटिन अमेरिका में रहे हैं, ये इम्प्योर हो गए हैं, ये यूरोपियन कल्चर अब इनमें रहा नहीं, वो बात रही नहीं। समझ रहे हैं? तो एक तो बेचारा गवर्नर जनरल बन के गया है, आपको स्वामी भक्ति दिखा रहा है, आपके टुवर्ड्स एलिजियंस वो क्रिएट कर रहा है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, आप उसको नीचे निगाहों से देख रहे हैं। वहां की जनता जितनी भी थी, स्पेन और पोर्टुगल की जनता जो है, और इन्हीं को क्रियोल कहा गया। क्रियोल कौन है? क्रियोल वो शासक है जो कि यूरोपियन थे लेकिन वहां जाकर इम्प्योर हो गए, ऐसा यूरोपियंस का मानना था। यही क्रियोल है और इन्हीं के द्वारा एक नेशनलिज्म को डेवलप किया गया, इसी को Creole Nationalism कहा जाता है। थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। तो ये जो शासक हुआ करते थे, जो जाकर रूल करते थे, ब्राजील, अर्जेंटीना, पराग्वे, उरुग्वे, वहां जाकर रूल किया करते थे, तो हमेशा उनके मन में हमेशा एक उनको खराब फील होता था कि भाई हम जिसके लिए रूल कर रहे हैं वहीं के देश वाले मुझे इम्प्योर, मेरे बच्चे को इम्प्योर, मेरी पत्नी को इम्प्योर मानते हैं, और जितना सैनिक भी हुआ करते थे यूरोपियन उनको भी इम्प्योर मानते थे। चलिए किसी तरह से तो उन्होंने काम चलाया। बाद में क्या हुआ, बाद में यूरोपियन का मतलब नेपोलियन बोनापार्ट अंपायर बन, मतलब एम्पेरर बनता है फ्रांस का 1799 के आसपास में। जब नेपोलियन बोनापार्ट बनता है तो वो आपके यूरोप के लगभग सभी भाग पर कब्जा कर लेता है। जब यूरोप के सभी भाग पर कब्जा कर लेता है तब आ, नेपोलियन अंपायर बन गया, एक तरह से देखा जाए तो एम्पेरर बन गया जितना भी आपका कंट्री है यूरोप में उसका। अब नेपोलियन का बात मानने के लिए जब इनको कहा गया, ये जो क्रियोल थे, तो ये न, ये ये आपके नेपोलियन के बात को नहीं माने, इनकी स्वामी भक्ति खत्म हो गई। ये पहले से भी नाराज थे, पहले से नाराज इसलिए थे क्योंकि भाई इनको आपको सेकंड क्लास सिटीजन मानने लगा गया था, इम्प्योर मानने लगा गया था।
लेकिन जब नेपोलियन आया तो नेपोलियन की तो बात ही नहीं सुनी इन्होंने। इन्होंने कहा कि मेरा राजा हुआ करता था स्पेन का, पोर्टुगल का, तो उनका बात तो सुन लेते थे, लेकिन अब नेपोलियन आकर हमारे देश में कब्जा कर लिया तो हम उसकी बात क्यों माने। प्लस में हमारे खुद के देश के लोग, हमारे राजा हमें सेकेंड क्लास सिटीजन के तरह ट्रीट करते हैं, तो हम क्यों ही बात माने, हम अपना एक नेशन बनाएंगे। तो ये क्रियोल जो है ना, इन्होंने नेशनलिज्म की भावना भड़काई। और आप देखिएगा सबसे पहले आजाद कौन हुआ, सबसे पहले आजाद हुआ आपका यही सब कंट्री, ब्राजील, अर्जेंटीना, ये एटीन हंड्रेड्स में ही आजाद हो गए आपका, राइट। और बहुत बाद में फिर, हाँ, तो बहुत बहुत बाद में फिर हम लोग आजाद हुए। आप सोचिए ना, अगर यहाँ पे आता अ, विलियम बेंटिक, विलियम बेंटिक खुद बोलता नहीं इंडिया जो है मेरा है, हम इंडिया के ही हैं, चलो इंडिया को आजाद कराते हैं, हम ब्रिटिश की बात नहीं मानेंगे, तो इंडियन 1829 के टाइम में ही आजाद हो जाता, विलियम बेंटिक के टाइम में ही आजाद हो जाता। तो यही बात है, यही है creole nationalism. I hope clear हो गया होगा। हाँ बोलिए ईशान।
सर अ, अगर मैं शॉर्ट में बोलूँ तो इसका मतलब ये था कि जो गवर्नर जनरल थे लैटिन अमेरिका में, उनका इतना अफेक्शन बढ़ गया वहाँ के लोकल कल्चर के साथ कि जब वो वापस स्पेन या पोर्चुगीज गए तो उन्होंने वहाँ की एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई करी कि इनको अब आजाद कर दो।
हम्म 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 हम्म, हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। और खुद और खुद राजा बन गए, वही वही वहां के रूलर थे, वही बाद में अपने आप को राजा डिक्लेयर कर लेते हैं।
फिर वापस लैटिन अमेरिका जाके ना।
वो तो वहीं रहते हैं ना, तो जाएंगे क्यों। अब गवर्नर जनरल इंडिया का इंडिया में रहता था ना,
Yes sir, okay.
है ना। और क्यों ये अफेक्शन बढ़ा ब्रिटिश जो है आपका ब्राजीलियंस के प्रति या अर्जेंटीनियन के प्रति, तो दो कारण। पहला कारण, इनको इम्प्योर माने अ, जाने लगा यूरोपियंस के टुवर्ड्स, अगर देखा जाए तो यूरोपियन इनको इम्प्योर मानते थे। और दूसरा, जब नेपोलियन ने रूल करने लगा अपने उसके कंट्री में, तो उसका बात क्यों मानेगा। तो ये दो रीजन है। आपको समझ में आया नवनीत ये वाला कॉन्सेप्ट? और आकांक्षा, आप लोग जो डीयू के हैं, आप लोगों को अभी पढ़ाया जा रहा होगा, उज्जवल सर आप लोगों को पढ़ाते हैं ये। तो उज्जवल सर का मुझे नहीं समझ में आया था। डीयू में ना एक ट्यूटोरियल क्लास होता है, एक होता है ट्यूटोरियल। चलिए नवनीत बहुत अच्छा आपने पूछा था तो मैं सोचा कि मैं आपको पढ़ा दूं यहीं पे। नेशनलिज्म एक बार और हम लोग पढ़ेंगे। नेशनलिज्म के बहुत सारे थ्योरीज हैं, बहुत सारे थिंकर्स हैं। शॉर्ट में वेलकम वेलकम नवनीत, मैंने शॉर्ट में इसलिए बता दिया ना क्योंकि ये सब ऐसे कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट है कि अगर आपने उसका नस नहीं पकड़ा ना तो आप उसमें कितना बुद्धि लगाए आपको नहीं समझ में आएगा। मैं रीडिंग पढ़ गया, मैं पूरा का पूरा इमेजिन कम्युनिटी पढ़ गया, मुझे क्रियोल नेशनलिज्म नहीं समझ में आया। डीयू में दो तर, जो है दो तरह के क्लासेस होते हैं, एक मेन क्लास होता है, एक ट्यूटोरियल होता है। तो ट्यूटोरियल में ज्यादा समझ में आता था। हाँ, इस तो स्मिता मैम इस बार ये पढ़ाई होंगी, ट्यूटोरियल में पढ़ाई होंगी, राइट। तो स्मिता मैम ही ये कॉन्सेप्ट हमको बताई थी। उज्जवल सर का क्लास किए तो ऊपर से निकला, तो स्मिता मैम के ट्यूटोरियल में गए, दस पंद्रह बच्चा आता है ट्यूटोरियल में, पाँच सौ सात सौ बच्चा में से।
और मेन क्लास में बहुत बच्चा आता है, पता भी नहीं चलता है, और उज्जवल सर का उस टाइम समझ में नहीं आया था, तो स्मिता मैम यही बताई थी हमको, और बाद में रीडिंग पढ़ने से भी समझ में आ गया था। I hope creole कौन है भाई, तो क्रियोल ये इंपॉर्टेंट है यूजीसी नेट के लिए भी कि क्रियोल नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट किसने दिया, Benedict Anderson ने दिया। क्रियोल्स कौन है, तो वो यूरोपियन रूलर्स जो कि रूल किया करते थे जाके ब्राजील में, अर्जेंटीना में, बाद में इनको अफेक्शन होने लगा वहीं के लोगों के साथ। दो कारण था, क्योंकि इनको इम्प्योर मानने लगा गया था यूरोपियंस के द्वारा, और जब यूरोप में नेपोलियन का कब्जा हो गया तो नेपोलियन की ये बात क्यों ही मानते, या अपने स्पेन की राजा की बात मानेंगे, पोर्टुगल की राजा की बात मानेंगे, नेपोलियन का क्यों बात मानेंगे। और पहले से खफा थे ही, ऊपर से नेपोलियन का शासन, तो दोनों आपका नमक मिर्ची का काम कर गया घाव पे, तो इन्होंने अपना नेशनलिज्म डिक्लेयर कर दिया, अपना देश को आज़ाद कर दिया। इसीलिए आप देखिएगा ब्राज़ील अर्जेंटीना बहुत पहले आज़ाद हो जाता है। यही केस इंडिया में होता तो यहाँ भी क्रियोल नेशनलिज्म हो जाता। अगर विलियम बेंटिक आकर बोलने लगता कि नहीं ब्रिटिश गवर्नमेंट बहुत खराब है, हम उसकी बात नहीं मानेंगे, हम इंडियंस जो हैं एक है, इस तरह से करने लगते तो इंडिया कब का आज़ाद हो जाता, राइट। लेकिन उन्होंने अपना एलिजियंस स्वामी भक्ति ब्रिटेन के प्रति नहीं छोड़ी, और ब्रिटेन ने इनके से मतलब सौतेला व्यवहार भी नहीं किया, बट इनके साथ हुआ, इसीलिए इन्होंने ऐसा किया। चलिए अब हम आज के टॉपिक पर आते हैं। ये नेशनलिज्म का टॉपिक था, ये शॉर्ट में मैंने बता दिया। दोबारा से हम थ्योरी ऑफ नेशनलिज्म पढ़ाएंगे आप लोगों को पॉलिटिकल थ्योरी में। आज हम लोग म्युनिसिपैलिटी पढ़ने वाले हैं। तो म्युनिसिपैलिटी और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस में काफ़ी सारी समानताएं आपको देखने को मिलेंगी। मुझे उम्मीद है कि आपने कल के लेक्चर को देखा होगा, क्योंकि कल के लेक्चर से काफ़ी सारे मिलते जुलते कॉन्सेप्ट को हम आज के लेक्चर में समझने वाले हैं। सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि आपका जो म्युनिसिपैलिटी है, ये आपका तीन जो अर्बन लोकल गवर्नमेंट है, अर्बन लोकल गवर्नमेंट जो म्युनिसिपैलिटी इसमें आता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आता है, नगर पंचायत आता है, मैं बता रहा हूँ। देखिए अर्बन लोकल गवर्नमेंट के बारे में सबसे पहला बात तो ये ध्यान में रखना है कि सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पारित किया गया, चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन हुआ, उन्नीस सौ बानवे में ये संशोधन होता है पीवी नरसिम्हा राव के टाइम में, और इस पर प्रेसिडेंट अपना एसेंट दे देते हैं आपका अप्रैल में, अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में। तो अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में जो है ये आपका एक्ट बन जाता है। तो पारित कब होता है पार्लियामेंट से? उन्नीस सौ बानवे में। उन्नीस सौ तिरानवे में एक्ट का रूप ले लेता है जब राष्ट्रपति इस पर हस्ताक्षर कर देते हैं। अब इसमें जो कमेंसमेंट क्लॉज होता है कि ये लागू कब से हो रहा है, तो कमेंसमेंट क्लॉज में लिखा हुआ था कि ये लागू हो जाएगा एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से। तो एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन लागू हो गया।
तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन कब से लागू हुआ? तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से। मतलब तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन जो है पहले लागू हो गया था और 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे जो कि बाद का डेट है, इस दिन चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन लागू हुआ। ये जो कमेंसमेंट क्लॉज था कि इस दिन से ये कानून लागू होगा, इसमें यह भी लिखा हुआ था कि इसके एक साल के अंदर जितने भी स्टेट्स हैं ये अपना अपना म्युनिसिपैलिटी एक्ट बना लेंगे। अगर एक साल के अंदर बनाने का इसमें बोल दिया गया तो सभी स्टेट्स बना लेंगे, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन की बात है, कोई इसको वायलेट नहीं करता। अब हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में जब हम अर्बन लोकल गवर्नमेंट को देखते हैं तो हमें तीन तरह के यहाँ पे स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। सबसे पहला होता है नगर पंचायत। नगर पंचायत, नगर पंचायत को हिंदी में भी नगर पंचायत कहा जाता है। नगर पंचायत उन इलाकों के लिए होता है जो कि ना पूरी तरह से गांव है ना पूरी तरह से शहर बने हैं, जो कि आपका संक्रमणीय अवस्था में है, एक ट्रांजिशन के पीरियड में है, एक इंटरमीडियरी पीरियड में है, तो उनको नगर पंचायत कहा जाता है। So these nagar panchayats are neither a town nor a village, this is in the transition. ये संक्रमणीय अवस्था में, इसीलिए इनको नगर पंचायत कहा गया कि यहाँ नगरों के भी कुछ आपको विशेषताएं देखने को मिलेंगी और पंचायतों की भी कुछ विशेषताएं देखने को मिलेंगी। लेकिन ये अर्बन लोकल गवर्नमेंट जो है ये शहरी जो है स्वशासन के अंतर्गत आता है। दूसरा जो है जिसको हम लोग बोलते हैं म्युनिसिपैलिटी या म्युनिसिपल काउंसिल। म्युनिसिपैलिटी कई राज्यों में बोला जाता है और कई राज्यों में म्युनिसिपल काउंसिल बोला जाता है। इसका आपका हिंदी में इसको कहते हैं नगर पालिका। तो नगर पालिका किसके लिए होता है? जो काउंसिल होता है, म्युनिसिपैलिटी होता है, किसके लिए होता है? छोटे छोटे शहरों के लिए होता है आपका नगर पालिका। और जो बड़े बड़े शहर हो जाते हैं उनके लिए बनता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन किसके लिए बनता है? बड़े बड़े शहरों के लिए। बॉम्बे का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, दिल्ली का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, रांची का, पटना का, कैपिटल सिटी का कॉरपोरेशन होता है। इसको हिंदी में नगर निगम कहा जाता है। अब म्युनिसिपल कॉरपोरेशन एक राज्य में कितनी जनसंख्या पर बनेगा, ये राज्यों पर छोड़ दिया गया है। अगर हम मैं अगर मैं अपने झारखंड की बात करूं तो झारखंड में ये पॉपुलेशन जो है दस लाख आपकी रखी गई है। अगर दस लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन किसी शहर में होता है तो गवर्नर जो है नोटिफाई करके उसको म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का दर्जा दे सकता है। मैं जहां बिलोंग करता हूं, जहां होम टाउन से, अपना डाल्टनगंज से, पहले वह नगर निगम में, सॉरी पहले ये नगर पालिका में आया करता था। डाल्टनगंज एक नगर पालिका थी, मेदिनी नगर नगर पालिका। लेकिन क्योंकि डाल्टनगंज की जनसंख्या बढ़ गई तो हालिया दिनों में ही डाल्टनगंज को जो है ये आपको नगर निगम का दर्जा दे दिया गया है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का दर्जा दे दिया गया है। तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कौन से शहर को बनाना है, ये फिर से आपका विशेषाधिकार है राज्यों का। राज्य अपने हिसाब से आपका पॉपुलेशन का क्राइटेरिया को तय करेंगे और उस तरह से नगर निगम आपका बनाने का कोशिश करेंगे। I hope आपको ये चीज़ समझ में आया।
अगर हम अर्बन लोकल गवर्नेंस की बात करें तो आपको और भी बहुत प्रकार के अर्बन लोकल गवर्नेंस देखने को मिलेंगे। अगर मैं एग्जांपल दूं किस किस प्रकार के होते हैं, तो आपका नोटिफाइड एरिया कमेटी।